और पहले जब उनकी सरकार्थ उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ती पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। इसका मतलब ये संपत्ती कटी करके किसको बाटेंगे? जिनके ज़्यादा बच्चे हैं उनको बाटेंगे। गुश्पेठ्षों को बाटेंगे। क्या आपके महनत की कमाई का पैसा गुश्पेठ्षों को दिया जाएगा? ये कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों कह रहा है कि वो माताओं बहनों का सोने का हिसाब करेंगे, उसकी जड़ती करेंगे, जानकर इलेंगे, और फिर उस संपत्य को बाटेंगे, और उनको बाटेंगे, जिनको मनमोन सिंग जी की सरकान ने कहा था, कि संपत्य पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है, भागयों बहनों, ये अरबन नक्सल की सोच, बेरी माताओं बहनों, ये आपका मंगल सुत्र भी बचने नहीं देंगे, यहां तक जाएंगे, मैं कहने आया। हमारे भारत के पदान मंत्री नरेंदर मोटी का एक भाशन हुआ, नरेंदर मोटी ने कोई नहीं बात नहीं कही हमेशा कहते हैं, आज भी कहती हैं उन्होंने, उन्होंने क्या कहा कि मुसल्मान बच्चे बहुत पैदा करते हैं, अब हम आपको मोटी जी की इस भाशन का पोस् माटम करते हैं, उनके भाषन का उन्होंने जो भाषन दिया उस बारे में आपको जो जूट उन्होंने बोला उसकी सचाई को आपके साम में रखकर ताके मोडी जी को भी मालूम हो जाये कि मोडी जी आप लंबी लंबी फेकते हैं जावीत की तरह मगर हम आपको सचाई बया बता देते हैं और सचाई ये है मेरे भाई कि भारत में मुसलिम हमारी माँ और बहनों का जो फर्टिलेटी रेट है वो 2.36 है कम हुआ है माने जो बच्चे पैदा कर रहे हैं मुसल्मान वो कम हुआ है हमारे हिंदू भाई बयन का उससे कम है जरूर मगर हमारा कम हुआ है मगर मोडी जी क्या बोलते है बच्चे बहुत पैदा कर रहे है अच्छा मोडी जी आपके कितने भाई हैं छे अमिच्चा के कितनी बैने हैं छे रवी शंकर प्रसाद के कितने भाई बैन साथ मगर इन सब को नजर आता है मुसल्मान बच्चे बहुत पैदा कर रहा है ये एक गॉर्मेंट का डेटा बता रहे है टू पॉइंट टू पॉइंट ट्री सिक्स अब आप इस पे आ जाईए दूसरा उन्होंने कहा कि यहां पर गुस बेटी है 15 जुलाई 2014 को गॉर्मेंट ने पार्लिमेंट में इस तरह कोई जाब नहीं दिया कोई एस्टिमेट नहीं है कहा 25 नॉवंबर 2014 को गॉर्मेंट ने कहा कि कोई डेटा नहीं है नमबर नहीं है 6 दिसमबर 2016 को गौ़र्मेंट ने का कोई confirm डेटा नहीं है बंगलादेश से जो लोग आ रहे है 22 दिसमबर 2015 को लोग सबा में गौ़र्मेंट ने का हमारे पास कुछ रिकार्ट नहीं है 21 माज 2017 को मोडी सरकार ने का कि डेटा अविलेबल नहीं है 11 अपरल 2017 को गौर्मेंट ने कहा कि डेटा नहीं है कि बंगलादेश से कि इत्यारे 1 अगस 2017 को गौर्मेंट ने वही जवाब दिया 20 माच 2018 को वही जवाब दिया 2 जुलाई 2019 को वही जवाब दिया 3 माच 2020 को मोडी सरकार ने वही जवाब दिया कि हमारे पास डेटा नहीं है नंबर नहीं है तो मोडी जी आप किस बुनियाद पर गुस्पैटी कही दिया हमको बताओ अब मोडी जी का जवाब सुनो आप अब हम उनको जवाब दे रहे अगर हमारे दक्षिन भारत के जो परदेश है दक्षिन भारत के जो परदेश है वहाँ पर बच्चे भी कम पैदा हो रहे है और सबसे ज्यादा भारत सरकार को पैसा पूरे भारत से मिलता है तो मुमबई से और दक्षिन भारत से मिलता है मोडी जी आप देश को तोड़ने का काम कर रहे है आप देश को कमजोर करने का काम कर रहें अगर दक्षिन भारत के लोग बोलना शुरू कर दें कि हमारे पास पार्लिमेंट की सीट कम है हम बच्चे भी कम पैदा कर रहें पैसे भी ज्यादा दे रहें तो तुम क्या जवाब दोगे भारत के पदान मंत्री बताओ हम को बताओ क्या जवाब दोगे आप मेरे अजीज दोस्तों और मुझरों ये नरे